हम लोगों ने पहले दिन से संकल्प लिया था कि नुप्ति की प्रक्रिया अगर इमानदारी पूर्वक आगे नहीं बढ़ पा रही युवाओं के साथ खिलवाड़ है अपनी प्रतिवा को प्लाइन करने के लिए मजबूर करता है एक राष्टिये पाप है अगर युवा के साथ अन्याई होता है और जो भी पहले दिन से हम लोगों ने तै किया है कि युवाओं के जीवन और उनके भोश्य के साथ जो खिलवाड़ करेगा हम लोग भी जिरो टॉल्मेंस की नीति को अपना करके उन तत्तों से उतनी ही सक्ति और कठोरतम तरीकी से निपटने का काम करेंगे जो हमारी युवाओं की भोश्य के साथ खिलवाड़ करने का तुस्साथ करेगा है और सरकार ने तो कारवाई प्रारंब की है प्रारंब में भी की थी अब फिर एक बार और कारवाई हम लोग करने जा रहे हैं उसी लोगों को खिलागा क्योंकि हम लोग तक्निक का अपयोग करते हैं तो हम लोगों किस समान ही वे तत्तव भी तक्निक का अपयोग करने लगते हैं कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि अगर वे लोग भी अगर सकारात्मक सोच रखते तो संबहता गलत काम नहीं करते अच्छी दिसा में आगे वड़ते खुशाल का जीवन ड़ीद करते लेकिन अब वे न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे क्योंकि अब तो सरकार जब अपनी कारवाई कर रही है तो बहुत बड़ी कारवाई हम लोग ऐसे तत्तों के खलाब करेंगे जो युवाओं के बहुत से के साथ खिलवाड करेंगे और कारवाई भे ऐसी होगी, क्योंकि हम लोग जब कारवाई करते हैं, तो इसको एक ऐसा प्रस्थूत करते हैं, नजीर बन जाएं, नजीर बनवाएंगे, दोस्रों को इसके सामने वो धारन प्रस्थूत करवाएंगे, हम सब जानते हैं कि प्रधानमंतरी मोधी जी का जो वि सब्सक्राइब पारदर्सी तरीके से हर नौजवान को उसका अधिकार प्राप्त हो सके सरकार इसके लिए पूरी प्रतिवत्ता के साथ कारे कर रही है और उसी का प्रिणाम है कि पिछले साथ वर्स के अंदर छह लाग से थिक युवाओं को हम लोगोंने अब तक प्रदेश के साथ के विभागों में नौकरियां प्रदान कर दी है नुप्ति की प्रक्रिया सरी आयोक और बोर्डों के माध्यम से नरंतर जारी है एक तरफ सरकारी विभागों में पुरी सुचता और बार्दस्ता पूर्ण तरीके से नुप्ति की प्रक्रिया को संपन्न किया जा रहा है वहीं प्रदेश के अंदर नौकरी और रोजगार की नई संभावनाओं के लिए भी डबल इंजन की भारती जंता पार्टी की सरकार ने जो प्रियास प्रारंब किये थे आज उसके सार्थक परणाम हम सब के सामने देखने को मिलना है प्रदेश में सुरक्सा और कानुन विवस्ता की बहतर रिष्टी का प्रेड़नाम कैसे होता है ये आज हम सब के सामने है जब हम लोग देखते हैं कि जिस प्रदेश में कोई निवेश नहीं करना चाता था उस प्रदेश में देश भी और दुनिया भी आज निवेश करने के लिए आ रही है आपने अपी पिछले दिनों देखा होगा आपके गगत सब्ता ही प्रधान मंत्री जी ने दस लाग चौबीस हजार करोड उपे के निवेश के प्रस्ताओं को जमीनी धरातल पर उतारा था यहने उनका सलान्यास का कारेकरम संपन हुआ इस दस लाग चौबीस हजार करोड उपे के निवेश के प्रस्ताओं का जमीनी धराधन पर उतरने का मतवत जानते हैं 34 लाग से अधिक नौजवानों को सीधे सीधे नौकरी इस 34 लाग लोग पहले कहां जाते थे देश के अंदर अलग-अलग जगों पर भटकते थे कुजराज जाता था कोई तमिल नाड़ो जाता था कोई आंधर-प्रदेश जाता था आज कहीं जणा नहीं है बलकी अपने ही राज्य में वह निवेश हो रहा है अपने ही राज्य में उसको नौकरी मिलेगी यहां एक सम्मावना प्रदेश के अंदर तयार करती रही जब हम लोग ग्लोबल इंडेश्टर समिट किये थे फरवरी 2023 में तो हमें 40 लाग करोड रुपी के निवेश के पस्ताप रख रही तो दुनिया देख रही थे एक लुपी में क्या हो गया है कि इतना पैसा रहा है कि थोड़ी भी सासन प्रसासन की कार्य पद्दती बदल जाए इमांदारी पूर्ण तरीके से कार्य करना प्रारंब कर दे प्रण तो कैसा सुर्मांगेन विकास के रास्ते खुलते निवेश आरा है इंफ्रस्रक्ट्चर आज के दिन पर तरब्रदेश में जıtना कनेक्येविटी के लिए फोर लेन की कनेक्येविटी हो एक्सप्र》 आइवे का हो रेल्वेह का हो इयरड कनेक्यविटीthere वाटर वेका हो जतना बेहतर कारी यूठी के अंदर हो रहा है कि हमें तर देखना कफी नहीं है कि इस इंफ्रस्ट्रेक्चर का लाप उत्तर्पदेश के अंदर मिला है गाउं गाउं में बिदुति कणका कारी हो रहा है नए सब स्टेशन लग रहे हैं नए जन्रेशन प्लांट लग रहे हैं कि विद्दुत की अधिक सेदिक आपूर्ति देने की कारवाई हो रही है नेने तरीके से लोगों के जीवन में प्रिवर्तन लाने के कारे हो रहे हैं इस सभी कारे समयवद तरीके से आगे वढ़ाने का कारे हो रहा है इंप्रस्टर्टक्चर के साथ सरकार ने तकनीक उप्योग करते वे बहतर विवस्ता प्रदेश के अंदर तयार shining खास तौर पार गरीब कल्यान के चेतर में थी पहले लोगों को सुब्धा नहीं मिल पाती थी पिछले साथ वर्स में डवल इंजन सरकार आने का पेढ़ाम किस रूप में लोगों को प्राप्त हुआ पिना भेद भाव के लगबख 56 लाग गरीबों को एक-एक मकान मिल गया मनवान करिए पहले एक मकान दो मकान ने पाता 56 लाग लोगों को डवल इंजन सरकार ने मकान उप्लब्द करवा दिया 23 लाग हेक्टियर भूमी में अब तिक्ति सिचाई की सुब्धा दे दी एक लाग हीस घ़ार गॉओं जहां पे आजादी के बाद क्या आजादी के पहले आजादी के बाद कभी बिजली नहीं पहुँची थी उन गाउं में बिजली पहुचा दी और एक करोड ठावाल लाग परिवारों को बिजली के फ्री के कनेक्शन भी उपलब्द करवा दी गए गाउं गाउं में निया पंचेद अस्तर पर ब्लाक अस्तर पर हेल्ट एन वेल्नेस सेंटर बनाए जा रहे हैं जिस उत्तर प्रदेश ने 1947 से लेकर के 2017 तक केवल 12 गौवर्मेंट मेडिकल कॉलेज देखे थे आज उत्तर प्रदेश सभी 75 जन्पतों में मेडिकल कॉलेज बनाने के लिए पूरी प्रतिवत्ता के साथ काम कर रहा है यह परिवर्तन यही परिवर्तन ही है महला ससक्ती करण की दिसा में जो प्रियास होने चाहिए थे उसके सार्थक प्रदिना मारे है आज उत्तर प्रदेश की हर बहन और बेटी अपने आपको स्फ्रक्सित मैसूस करती है युवा के मन में एक निया उत्सा है किसान खुसाल है हर एक तबके को बिना बहत्भाव के सासन की योजना का लाप राप्त हो रहा है और उन्हें इस बिकियों में उसी सुच्टा पूर तरीके से निक्ति की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के साथ साथ सरकार पूरी प्रत्वत्ता के साथ कारे कर रही है हम लोगों ने पहले दिन से संकल्प लिया था कि निक्ति की प्रक्रिया अगर इमानदारी पूर्वक आगे नहीं बढ़ पा रही ये युवाओं के साथ खिलवाड़ है और अपनी प्रतिवा को प्लाइन करने के लिए मजबूर करता है ये एक रास्टिय पाप है अगर युवा के साथ अन्याई होता है तो और जो भी पहले दिन से हम लोगों ने तै किया है कि युवाओं के जीवन और उनकी भोश्य के साथ जो खिलवाड़ करेगा हम लोग भी जीरो टॉल्मेंस की नीति को अपना करके उन तत्तों से उतनी ही सक्ति और कठोरतम तरीकी से निपटने का काम करेंगे जो हमारी युवाओं की भोश्य के साथ खिलवाड़ करने का तुस्थास करेगा है और सरकार ने तो कारवाई प्रारंब की है प्रारंब में भी की थी अब फिर एक बार और कारवाई हम लोग करने जा रहे हैं उसी लोगों को खिला तो कि हम लोग तक्निक का उप्योग करते हैं तो हम लोगों कि समान ही वे तत्तव भी तक्निक का उप्योग करने लगते हैं कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि अगर वे लोग भी अगर सकारात्मक सोच रखते तो संभाता गलत काम नहीं करते अच्छी दिसा में आगे बढ़ते खुसाल का जीवन दखीद करते लेकिन अब वे न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे क्योंकि अब तो सरकार जब अपनी कारवाई कर रही है तो बहुत बड़ी कारवाई हम लोग ऐसे तत्तों के खलाब करेंगे जो युँआओं के बहुत से किसा साथ खिलवाड करेंगे और कारवाई बहे ऐसी होगी क्योंकि हम लोग जब कारवाई करते हैं तो ऊसको एक ऐसा प्रस्तूत करते हूं नजीर बन जाए दोश्रों को इसके सामने वो धरन प्रस्तूत करवाएंगे आज मुझे प्रसंद्था है कि सचवाले जो प्रसासिनिक सुधार विभाग के निरिक्सक में नौ लोगों को आयूस विभाग में आयूरवेद के हमारे चिकित्सा रिकारी के रुप में तीन सो साथ चिकित्सकों को कि सिचाईयों जलसंसादन विभाग में अवर अविंता के तीन दो सो चौटीस अभियंताओं को आवास विकास परीशत में अवर अभियंता के 123 अभियंता अभियर्कियों को डेंटल चिकित्सक की रूप में 141 चिकित्सा और स्वास्त विभाग में ग्रे विभाग में 42 अभियोचनत सायक ज़ अभियोचना दिकारी और उत्तरप्देश पावर कार्पूरेशन में टेकनीशन ल्यक्टिकल की रूप में 852 पदों पर चैन की चुप्रक्रिया संपन् उन्हें ये निप्ति पत्र आज यहां पर बित्रित हो रहे हैं यह आपके चीवन में एक उधारण है आपने देखा होगा फॉम भरने से ले करके